Hello everyone and welcome to Mission GK Study. दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ NCL practice set, जिसका पार्ट नंबर 15 है। तो जो भी फ्रेंड्स अभी तक हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जाकर पिछला वीडियो देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दूं कि आज का ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। वीडियो स्टार्ट करने से फ्रेंड्स पहले आपको बता दूं, अगर आपको इस वीडियो में किसी भी क्वेश्चन का जवाब पता हो तो आप इसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। इसके लिए आपको तीन सेकंड का समय दिया जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त कौन नियुक्त हुए हैं? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यशवर्धन सिन्हा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में गुजरात के किस जिले में भारत की पहली एसी प्लेन सर्विस की शुरुआत की गई है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, नर्मदा। नेक्स्ट, हाल ही में एशिया का सबसे बड़ा सुरक्षित बैंक किसे घोषित किया गया है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, डीबीएस बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में एक आत्मनिर्भर भारत प्रशिक्षण केंद्र शुरू किया गया है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, इकतीस अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रगुप्त मौर्य किसका संरक्षक था?
इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जैन धर्म का। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोमनाथ मंदिर को 1025 ईस्वी में किसने लूटा था? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा महमूद गजनवी। नेक्स्ट, किस भारतीय राजा ने सिकंदर का विरोध किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा पोरस। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्ध के सारथी का नाम क्या था? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा चन्ना। नेक्स्ट, वर्ष 1920 में महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि किसने प्रदान की? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर। जो भी फ्रेंड्स अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है लाइक कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबरनामा पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा अबुल फजल। नेक्स्ट, निम्न में से किस शब्द की वर्तनी सही है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अनुगृहित। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्योदय का संधि विच्छेद क्या है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा सूर्यधन उदय। अगला प्रश्न, घोड़े बेचकर सोना मुहावरे का सही अर्थ है?
इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, निश्चिंत होना। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा दिन का पर्यायवाची नहीं है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, विभावरी। विभावरी शब्द दिन का पर्यायवाची नहीं है, इसके अलावा तीनों दिन के पर्यायवाची शब्द हैं। नेक्स्ट, जेब्रा लाइन बनी होती है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, पदयात्री पारपथ के लिए। जो भी फ्रेंड्स हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे नई वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले प्राप्त हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, फॉग लैंप का प्रयोग किया जाना चाहिए। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, जब वहाँ कोहरा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कोई वाहन रात्रि के समय किनारे पर पार्क किया गया हो तो? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, पार्किंग लाइट को ऑन रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी मोटर वाहन का चालक वाहन चला सकता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, मार्ग के बाएं ओर से। नेक्स्ट, विपरीत दिशा से आने वाले वाहन पास हो सकता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, आपकी दाएं ओर से। फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर डेली शाम सात बजे NCL प्रैक्टिस सेट की क्लास चलाई जाती है। तो जो भी फ्रेंड्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर दे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे सौरमंडल में सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, शुक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑरेंज नदी किस देश में बहती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, दक्षिण अफ्रीका में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने वाली नहर का नाम क्या है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, स्वेज नहर। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री आवास योजना को कब से लागू किया गया है? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, 2015 से। फ्रेंड्स, आपको अगर इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को उसके पद की शपथ कौन दिलाता है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, राज्यपाल। दोस्तों, कल हमने आपसे प्रश्न पूछा था, हाल ही में जल गुणवत्ता मूल्यांकन प्रणाली का शुभारंभ कहाँ किया गया है? तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन ए उत्तराखंड। और आप लोगों के लिए आज का प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने 2025 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने की घोषणा की है? तो इसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और आप लोगों ने इस वीडियो में कितने क्वेश्चन का जवाब सही दिया ये भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।